दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। यूपी मध्य प्रदेश में आज तूफानी बारिश के आसार, आईएमडी ने इन पंद्रह राज्यों के लिए जारी की चेतावनी। हम आपको पूरी जानकारी देंगे इस वीडियो में। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। आप कमेंट करके बताएं आपके यहाँ का मौसम कैसा है। उत्तर प्रदेश के लोगों के लिए आफत बनकर आई बारिश जारी रहेगी। मौसम विभाग ने यूपी के रेड अलर्ट जारी किया गया। वहीं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड और नॉर्थ ईस्ट इंडिया को मिलाकर करीब पंद्रह राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। पहाड़ी क्षेत्र जैसे उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश में बारिश के चलते भूस्खलन की घटनाओं के लिए पहले ही मौसम विभाग ने आगाह किया है। बताया गया है कि पंद्रह सितंबर तक लोगों को यूपी में तेज बारिश से राहत मिलने में कोई उम्मीद नहीं है। दिल्ली एनसीआर में मौसम सुहाना बना रहेगा, यहाँ हल्की बूंदाबांदी संभव है। आईएमडी ने कहा है कि उत्तर पश्चिम मध्य प्रदेश आसपास के क्षेत्र में चक्रवाती संरक्षण औसतन समुद्र तल से सात पॉइंट छः किलोमीटर ऊपर फैली हुई है। पश्चिमी विक्षोभ हवाओं के आपस में टकराने से उत्तर प्रदेश सहित पूर्वी और मध्य भारत में भारी बारिश की स्थिति बनी हुई है। यूपी की राजधानी लखनऊ में बीते दिन एक सौ नौ मिलीलीटर बारिश रिकॉर्ड की गई, जिससे हालात बेकाबू नजर आए। बाराबंकी जिले में तीन सौ छियालीस मिलीलीटर तक मानसूनी बारिश देखने को मिली। यूपी के लिए रेड अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग का कहना है अगले चौबीस घंटे में छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पूर्वी मध्य प्रदेश, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, कर्नाटक, केरल में हल्की से मध्य बारिश होगी। तर्ज पर तेलंगाना, राजस्थान, नॉर्थ ईस्ट और सिक्किम के कुछ क्षेत्र में हल्की से मध्य बारिश संभव है। बिहार, झारखंड, तमिलनाडु, आंतरिक कर्नाटक सहित मध्य प्रदेश में हल्की बारिश हो सकती है। दिल्ली एनसीआर में मौसम हुआ सुहाना। दिल्ली एनसीआर की बात की जाए तो यहाँ हल्की बूंदाबांदी के चलते तापमान में गिरावट देखने को मिली है। पंजाब और हरियाणा में हल्की बारिश की संभावना है। लोगों को कूलर, एसी बंद हो गए हैं। मौसम विभाग की तरफ से बताया गया है दिल्ली आसपास के क्षेत्र में सत्रह सितंबर तक मौसम ऐसा ही सुहाना रहने की उम्मीद है। इस दौरान तापमान पैंतीस से पच्चीस के बीच रह सकता है। हिमाचल प्रदेश में कैसा रहेगा मौसम? मौसम विभाग के मुताबिक हिमाचल प्रदेश के कुछ स्थानों पर अगले पाँच दिन तक बारिश की संभावना है, जिसकी वजह से पश्चिमी विक्षोभ का सक्रिय होना है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भारी बारिश का अलर्ट। आईएमडी ने बताया पंद्रह सितंबर को पश्चिमी मध्य प्रदेश के दौरान पूर्वी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, विदर्भ में हल्की से मध्य से लेकर भारी बारिश होगी। इस दौरान आंधी चलने और बिजली गिरने की भी संभावना जताई है। बिहार, झारखंड, केरल में होगी भारी बारिश। मौसम विभाग के मुताबिक पंद्रह सितंबर के दौरान केरल, माहे, तटीय आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, गंगीय पश्चिम बंगाल में हल्की से मध्य से लेकर भारी बारिश। इस दौरान आंधी चलने और बिजली गिरने की भी संभावना जताई है। मौसम विभाग के मुताबिक पंद्रह सितंबर के दौरान उड़ीसा में अलग अलग स्थान पर भारी बारिश होने की संभावना है। राष्ट्र में कैसा रहेगा मौसम? आईएमडी के मुताबिक पंद्रह सितंबर को कोंकण, गोवा, मध्य महाराष्ट्र के घाटों में, मराठवाड़े में हल्की से मध्य बारिश से लेकर व्यापक बारिश होगी। इस दौरान आंधी चलने और बिजली गिरने की भी संभावना जताई है। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब।